So hey guys, welcome back to our YouTube channel. So friends, आज के इस वीडियो में हम करेंगे अपने एक सीरीज़ जो मैंने आपको बोला था कि जिसमें हम 50 MCQs डिस्कशन करेंगे flora and fauna of Jammu and Kashmir. jkssb के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये एक धमाकेदार सेशन होने वाला है क्योंकि इसमें मैं करूँगा 50 MCQs। किसी भी चैनल पे आप सर्च कर लो, आपको 50 MCQs नहीं मिलेंगे। इसके पहले भी मैं आपको बता दूं, मेरे थ्योरेटिकली जो इसके लेक्चर हैं फ्लोरा एंड फना के, जिसमें आपके पूरा डिटेल में है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है, नेशनल पार्क्स आते हैं, ये सारा कुछ मैंने उसी में प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो ये असिस्टेंट कंपाइलर के लिए इंपॉर्टेंट है, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के लिए इंपॉर्टेंट है, अकाउंट असिस्टेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, स्टॉक असिस्टेंट और अदर एग्जाम। जितने भी एग्जाम में फ्लोरा एंड फना या फिर geography of Jammu and Kashmir होगा तो आपने ये लेक्चर ज़रूर देखने हैं, ठीक है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं कि कल रात को हमारा एक लेक्चर आया था जिसमें हमने वेटलैंड्स के बारे में बात की थी, ठीक है। वेटलैंड के बारे में हमने बात की तो बच्चों को काफ़ी पसंद आया लेक्चर और बच्चों ने कमेंट भी किए। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लें क्योंकि वो most and most important session है, तो उसको ज़रूर देख लें, ठीक है। क्योंकि वो आपको लेक्चर कहीं नहीं मिलेगा, यूट्यूब पे आप जितना मर्जी सर्च करो, किसी भी चैनल पे चले जाओ, वो लेक्चर आपको नहीं मिलेगा। बट क्या पता हमारे लेक्चर के बाद वो किसी ना किसी लेक्चर पे, चैनल पे अपलोड हो सकता है, इस चीज़ की मैं गारंटी नहीं दे सकता, बट पहले वो नहीं था, ठीक है। 30 मिनट का लेक्चर है, 30-35 मिनट का लेक्चर है, तो उसको ज़रूर वॉच कर लें। और जो भी इस चैनल पे न्यू है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। सो गाइज, मैंने आपको बोला था कि मैं 40 MCQs करवाऊंगा, बट मैं पूरे एग्जैक्ट आपको 50 MCQs करवाने वाला हूं और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों देखिए, jkssb हमारा लेती है तो एक हिसाब से स्टेट लेवल के एग्जाम, ठीक है, Jammu, Jammu Kashmir service selection board, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें हम ऐसे क्वेश्चन मैंने रखे हैं कि जो सेंट्रल लेवल से बन सकते हैं, ठीक है, सेंट्रल लेवल से क्वेश्चन बन सकते हैं, कि डीप कंसेप्ट से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, इतने क्वेश्चन तो ना तो आपको किसी बुक पे मिलेंगे और ना ही कहीं और। तो चैनल पे न्यू हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो आज मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं था लेक्चर लाने का, बट फिर कल का भी कुछ और शेड्यूल होता है, तो इसलिए आज संडे था। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट में, हम जब लाइव सेशन करेंगे उसके बाद देखते हैं। 9 बजे रखेंगे आज लगा लाइव सेशन, क्योंकि 8 बजे नहीं रख सकते क्योंकि 6 बजे वीडियो आ रहा है, तो उसके बाद हम 9 बजे ही रखेंगे, ठीक है। तो चलिए MCQs पे चलते। सो गाइस, मैं बता दूं ये एक धमाकेदार सेशन होने वाला है और ऐसे MCQs आपको नहीं मिलेंगे किसी भी चैनल पे, और इसमें आपको कुछ ऐसी चीज़ें भी दिखेंगी जो jkssb के एग्जाम में ऑलरेडी पूछी गई, ठीक है। तो क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन है, Jammu and Kashmir union territory the total forest cover area is. Jammu Kashmir हमारी जो यूनियन टेरिटरी है, इसमें टेरिटरी है जिसमें फॉरेस्ट का जो एरिया है वो टोटल कितना कवर है, क्या वो ऑप्शन ए बीस हज़ार तीन सौ, sorry, twenty thousand three hundred thirty nine square metre kilometre, twenty thousand two hundred thirty square metre, या फिर twenty thousand three hundred square metre, twenty thousand three hundred eighty six metre. तो क्या हो सकता है इसका राइट ऑप्शन? तो इसका जो एरिया है वो आपका है twenty thousand two hundred thirty square metre. ठीक है, ये था हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, विच ऑफ द फॉलोइंग, देखिए अगर आप मेरे नोट्स पे पढ़ोगे तो ये सारे क्वेश्चन आपको वहीं से मिल जाएंगे। Which of the following forest vegetation drop their leaves in the winter month. Winter के मंथ्स में कौन सा इनमें से जो एक फॉरेस्ट है जम्मू कश्मीर का जो अपने लीफ को ड्रॉप कर देता है? क्या वो टेम्परेट फॉरेस्ट है, सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है, अल्पाइन फॉरेस्ट है, या फिर ज़ेरोफाइटिक वेजिटेशन है? तो मैं आपको बता दूं ये वाला जो है ये लद्दाख का है, ये तो ऑप्शन आपका नहीं होगा। तो ऑप्शन बचे आपके तीन, तो इसका जो राइट ऑप्शन है again option B, sub tropical forest. Okay, तो साथ में बताते चलें कि, अ, सीरीज़ कैसी लग रही है, हमें भी पता चल जाए कि अब बच्चों को सीरीज़ अच्छी लग रही है। ठीक है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which tree is known as king of tree in Kashmir. किस ट्री को कश्मीर में बोला जाता है king of tree in Kashmir में? तो वो क्या एप्पल को बोला जाता है, चिनार को, दीदार को, या फिर बिल्लो को? तो उसको बोला जाता है आपके अगेन ऑप्शन बी, चिनार के ट्री को क्या बोला जाता है, किंग ऑफ ट्रीज। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आज का आता है वो है कि chinar tree is shady tree. देखिए शैडी ट्री है एक, नसीम बाग में आपको बता दूं शैडी ट्री होता है जो छाया वाला होता है, नसीम बाग में है श्रीनगर में, famous for its in Srinagar locally known as. Simple सी बात है कि चिनार ट्री को लोकल लैंग्वेज में क्या बोला जाता है? क्या उसको प्रूनूस, प्रून्स बोला जाता है, बौनी बोला जाता है, जुगलन्स बोला जाता है, या पुमीला बोला जाता है? इसका ऑप्शन भी गाइस फिर से ऑप्शन आपका बी ही बन रहा है, बौनी। ठीक है, Bauni is the right option. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि which of the following tree is known as woods of the god. कौन से ट्री को बोला जाता है कि वुड्स ऑफ द गॉड? क्या वो चिनार है, बिल्लो है, दिदार है, या फिर पाइन है? तो इसका जो राइट ऑप्शन वो आपका सी है, दिदार के ट्री को बोलते हैं वुड्स ऑफ द गॉड। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन jkssb क्या पूछ सकती है एग्जाम में, जल्दी से कमेंट करें। उसके बाद आता है कि when did Jammu and Kashmir state forest policy establish for conserving biodiversity preserves the natural forest. Jammu Kashmir में ये वाली पॉलिसी कब लाई गई थी, स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी, जल्दी से बताएं। For conserving biodiversity preserve the natural forest, तो ये लाई गई थी आपकी 2010 में। ठीक है, साथ साथ में आप भी आंसर करते करो, लाइव चैट चल रहा है जो।
Scientific name of chinar tree, चिनार का जो ट्री है उसका साइंटिफिक नेम क्या है? तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो जल्दी से इसका आंसर करेगा इस कि चिनार के जो ट्री है उसका साइंटिफिक नेम क्या है। तो उसका नाम है आपका प्लांट, प्लांटेनस ओरिएंटल्स, ठीक है। चिनार के ट्री को क्या बोला जाता है? प्लांटेनस ओरिएंटल्स, और इसको किंग ऑफ कश्मीर बोला जाता है। लोकल लैंग्वेज में इसको बोनी बोलते हैं। वन टू थ्री क्वेश्चन, यानी कि थ्री क्वेश्चन आपके निकल गए इसी चिनार के पेड़ से। उसके बाद आता है कि साइंटिफिक नेम क्या है दिदार ट्री का। दिदार जो ट्री है उसका साइंटिफिक नेम क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं इसका नाम है जो साइंटिफिक अगर नाम की बात करूं, क्या वो प्रून्स है, ना तो ये है ना तो ये है, इसका राइट ऑप्शन है सीड्रस। पूरा नाम की बात करूँ तो सीड्रस दिदार हो जाता है, ठीक है। इसकी जो हाइट्स होती है फोर्टी टू फिफ्टी मीटर होती है, ठीक है। और इसके जो लीफ होते हैं वो नीडल की तरह होते हैं, ठीक है, आपने देखे होंगे, जो कश्मीर के बच्चे हैं उनको पता है इन चीज़ों के बारे में। अब बोल रहा है कि जो स्नो लेपर्ड है आईयूसीएन स्टेटस क्या है उसका, आईयूसीएन स्टेटस क्या है उसका, क्या इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, वल्नरेबल है या फिर नन है। तो जो इसका स्नो लेपर्ड है, तो सबसे पहले बात ये है कि स्नो लेपर्ड किस, किस हेमिस, किस नेशनल पार्क में है, तो वो आपका हेमिस नेशनल पार्क में है, ठीक है, हेमिस नेशनल पार्क में ही है। और हेमिस नेशनल पार्क जो है लद्दाख में है, और ये सबसे बड़ा एशिया का बड़ा नेशनल पार्क है। और इसका जो क्रिटिकल स्टेटस है वो है आपका वल्नरेबल, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, city forest national park located in which district of Jammu and Kashmir. City जो फॉरेस्ट है नेशनल पार्क है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है Jammu and Kashmir union territory. जल्दी से इसका आंसर करें, बुडगाम, श्रीनगर, कुपवाड़ा या फिर किश्तवाड़, ठीक है। तो ये लोकेटेड है आपका श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में? श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में। तो इसको बोला जाता है Salim Ali national park, national park, ठीक है, सलीम अली नेशनल पार्क याद रखना। और अगर मैं इसकी आ, मैं आपको बता दूं एस्टेब्लिशमेंट इसकी 1992 में होती, ये चीज़ें याद रख लेना, ठीक है। उसके बाद आता है scientific name markhor located in the Baramulla district of Kazinag national park. Kazinag national park में मारखोर है, और मारखोर जो है, मारखोर जो है ये पाकिस्तान का एनिमल है, नेशनल एनिमल, ठीक है। लोकेटेड है बारामूला डिस्ट्रिक्ट में, और ये आपका काजीनाग नेशनल सॉरी उसमें है, नेशनल पार्क है काजीनाग बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और ये पार्क है जो झीलम रिवर के साइड पे है।
सत्तर किलोमीटर दूर है श्रीनगर से। और बताइए मारखोर का साइंटिफिक नेम क्या है? क्या वो मॉस्चस है, कैप्रा फैल्कोन, फैल्कोनेरी है, कश्मीरी स्टैग है? ये तो नहीं है भाई, मॉस्चस नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन आपका बी है, कैपरी, कैप्रा फैल्कोनेरी। सो गाइस अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए होगा मुझे बता देना, ठीक है। आईयूसीएन स्टेटस क्या है हंगुल का, कश्मीरी स्टैग का? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सर। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये क्वेश्चन आपका तो एक हंगुल है जो एक आपका स्टेट एनिमल है, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर का। तो इसका जो, अ, अगर मैं स्टेटस की बात करूं, इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो आपका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये कौन से नेशनल पार्क में आपको मिलेगा देखने को? तो ये मिलेगा आपको डाचीगाम नेशनल पार्क में, ठीक है, डाचीगाम नेशनल पार्क। उसके बाद पूछ रहा है साइंटिफिक नेम क्या है हंगुल का। पहले तो उसने आईयूसीएन स्टेटस पूछा, अब पूछा कि साइंटिफिक नेम क्या है हंगुल का। क्वेश्चन इसी तरह से छोटे-छोटे बन जाते हैं और हम ध्यान से पढ़ के नहीं जाते एग्जाम में, तो क्वेश्चन हमारे मार्क्स हमारे कट जाते हैं। तो क्या कैपरा, ये तो नहीं है सर, उड़ीसा भी नहीं है, ये भी नहीं है, इसका राइट ऑप्शन है सर्बस इलाफस, ठीक है, सर्बस इलाफस। उसके बाद है कि brown bear found in which national park of Jammu and Kashmir. Brown bear है वो कौन से नेशनल पार्क में आपको देखने को मिलता है? तो या क्या डाचीगाम मिलेगा, काजीनाग, किश्तवाड़ या फिर सलीम अली नेशनल पार्क में देखने को मिलता है। तो मैं आपको बता दूं ये जो ब्राउन बेयर है ये आपको मिलता है आपका किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। कौन से पार्क में मिलता है? किश्तवाड़ नेशनल पार्क में। साथ साथ में आंसर भी करते चलो गाइस। ये आपका किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में है और ये आपका 400 इसका एरिया है, स्क्वायर किलोमीटर है। ये अगर यूटी की बात की जाएगी तो सबसे बड़ा यही एक बड़ा नेशनल पार्क है जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। ब्राउन बेयर यहीं पे आपको मिलता है देखने को। और ब्राउन बेयर का अगर आईयूसीएन स्टेटस पूछा जाएगा तो इंडेंजर्ड है, ठीक है, इंडेंजर्ड है, ठीक है, याद रखना। उसके बाद मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि Dachigam national park establish in which year. जो डाचीगाम नेशनल पार्क था वो किस ईयर में स्टैब्लिश हुआ था? क्या वो 1981 में हुआ था, क्या वो 1980 में हुआ था, 1963 में हुआ था, 1987 में हुआ था? जो डाचीगाम नेशनल पार्क है उसको स्टैब्लिश किया गया था 1981 में, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि which of the following national park name stand on 10 villages. ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। कौन सा नेशनल पार्क है जो जिसका नाम है जो स्टैंड करता है 10 विलेजेस के ऊपर? क्या वो किश्तवाड़ नेशनल पार्क है, डाचीगाम नेशनल पार्क है, हेमिस या फिर सलीम अली? तो वो है आपका right option B, Dachigam national park, ठीक है।
उसके बाद चलिए next question, scientific name of musk deer. Musk deer का साइंटिफिक नेम क्या है? सबसे पहले बात आती है कि मस्क डियर आपको किस पार्क में देखने को मिलेगा। देखिए सर, ब्राउन बियर स्नो कॉक हमें किश्तवाड़ में मिल रहा है, हंगुल हमें डचकम में मिल रहा है, काजीनाग में हमें सर मिल रहा है मारखोर, और अगर मैं बात करूँ सलीम अली बचा तो सलीम अली में ही आपको मारखोर देखने को मिलेगा, ठीक है, सलीम अली में देखने को मिलता है। और तो अगर मैं बात करूँ और ये आपको और भी इसमें हंगुल मिल के डचकम में मिलेगा, और मारखोर आपको, सॉरी मारखोर ये मस्क डियर है जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये आपको किश्तवाड़ में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये किश्तवाड़ में ही देखने को मिलता है। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि जो, जो किसी किसी में देखने को मिलते हैं, जो एक यूनिक हो उसी के रिलेटेड क्वेश्चन आता है। अब इस क्वेश्चन का बहुत बड़ा ड्रामा बन चुका है, मैं आपको बता दूं, ये आपकी स्क्रीन पर है, ज़रा करिए इसका आंसर भी करो जल्दी से, इसका आंसर क्या हो सकता है। कि सर ने क्वेश्चन डाला था कि how many national park in Jammu and Kashmir union territory. Jammu Kashmir union territory में कितने नेशनल पार्क हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। साथ मैंने पता क्यों लिखा है, क्योंकि jkssb के अकॉर्डिंग हमारी जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में सात नेशनल पार्क हैं, क्योंकि उन्होंने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी पार्क में डिनोट कर दिया। तो आप एक चीज़ सर्च करना गूगल पे जाके, वहाँ पे लिखना कि national park, J and K national park. जब आप उस पर क्लिक करोगे तो वहाँ पे विकीपीडिया बोलेगा, विकीपीडिया पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो भी आपको पार्क उसमें मिले। मुझे लगता है वही चीज़ jkssb ने खुद जाके गूगल की है कि नेशनल पार्क कितने हैं, और तो फिर उसको क्वेश्चन का आंसर उन्होंने सात किया है, ठीक है। अगर पहले ही सात आंसर था तो अपने ऑप्शन में क्यों नहीं रखा? मैं आपको बता दूं पहले उनके ऑप्शन में सात नहीं था, ठीक है। ये गलत बात है, jkssb को ध्यान रखना चाहिए वो किस तरह के क्वेश्चन सेट कर रहा है, उसका राइट ऑप्शन क्या है, क्योंकि उनको अपने आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि इसका आंसर यही है। अब जब एसएससी के एग्ज़ाम की आते हैं उसकी तो रिवाइज के नहीं आती, एसएससी के जो एग्ज़ाम होते हैं, बैंक के एग्ज़ाम होते हैं, उनकी तो रिवाइज केस नहीं होती, क्योंकि उनको आईबीपीएस को अपने आप पे पूरा फुल कॉन्फिडेंट है कि इसका राइट ऑप्शन यही है। jkssb को भरोसा ही नहीं अपने आप पे। सात नेशनल पार्क नहीं है भाई, ना तो छः है, तो चार नेशनल पार्क है हमारी जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। कौन कौन से? डैचगम और अपना काजीनाग, किश्तवाड़ और दूसरा कौन सा, सलीम अली। ये चार नेशनल पार्क है हमारे जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में, ठीक है। बाकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो हमारे जम्मू कश्मीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो थर्टीन है, ठीक है। जब हमारी स्टेट थी तो तब फिफ्टीन थी। बच्चे बोल रहे हैं कि ट्वेल्व है, मैं सभी के नाम बताऊंगा आपको।
पांच तब था जब हमारी स्टेट थी, अब नहीं है, चार है। हमें, हम पढ़े लिखे हैं, हमें क्यों किसी चीज़ को नज़रअंदाज कैसे कर सकते हैं। अब पूछा है कि रेड टाटा पब्लिश बुक कब हुई थी। देखिए IUCN का मतलब क्या होता है, IUCN का मतलब होता है कि इसकी भी फुल फॉर्म आई जाती है कई बार। IUCN का मतलब होता है कि international union for conservation of nature and natural resources, nature and natural resources. और इसको पब्लिश कब किया गया था रेड डाटा बुक को, लिस्ट या डाटा बुक ही कह सकते हो, 1963 में, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन आता है which of the following wild life sanctuary also known as Daksum. ये jkssb के एग्जाम में क्वेश्चन में पूछा गया था कि डक्सम जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको क्या बोला जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन उसका अनदर नेम क्या है, ठीक है। तो ये मैं आपको बता दूं, यूनियन सुपरवाइजर के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था ये। तो डक्सम जो है उसका अनदर नाम है रामनगर, गुलमर्ग, नंदनी, तो उसका नाम है राजपेरियन। राजपेरियन जो आपकी है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। ये भी क्वेश्चन आया था कि राजपेरियन कहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है। ये चीज़ें मैंने पढ़ाई हुई हैं बच्चों को। उसके बाद होती है हीरपुरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। हीरपुरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, तो हीरपुरा को मैं आपको बता दूं अनदर नेम से भी जानते हैं, इसको बोलते हैं हीरपुरा, हीरपुरा, ठीक है, इस नाम से इसको जानते हैं हीरपुरा। और हीरपुरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कौन सी स्टेट सॉरी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, जम्मू कश्मीर की। देखिए अभी ट्वेंटी क्वेश्चन, ट्वेंटी वन क्वेश्चन हो रहे हैं, अभी तीस क्वेश्चन और करने हैं अभी, ठीक है। ये आपकी शोपियान डिस्ट्रिक्ट में आती है, ठीक है ना। इस्टेब्लिश हुई थी 1987 में, याद रखना इस चीज़ को, और बस इसके रिगार्डिंग इतना ही याद रखो। उसके बाद बलतल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो, उसका अनदर नेम क्या है, बलतल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये भी क्वेश्चन jkssb ने अपने एग्जाम में पूछा था कि जो बलतल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसका अनदर नेम क्या है, काराकोरम है, ये नहीं है, ताजबस, इसको बोलते हैं ताजबस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। ताजबस पूछा जाएगा तो एक गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है, श्रीनगर में, सॉरी कश्मीर में। स्पीशीज यहाँ पे मस्क डियर है, इतना नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद आता है कि इन टाउन कटरा, ये भी क्वेश्चन आया था jkssb के एग्जाम में। In town Katra which which of the following wild life sanctuary located there. Katra town में कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लोकेटेड है, jkssb 2021 के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। श्रीनगर में है त्रिकुटा, सॉरी सुरिनसर, श्रीनगर नहीं सुरिनसर, त्रिकुटा, लिम्बर, होकरसर। तो ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात कर रहा है वो आपकी त्रिकुटा है, ठीक है। एक्सिस डियर, एक्सिस जो डियर है वो कौन सी, अगर मैं बात करूँ कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में रिजर्व रखा गया है, त्रिकुटा है, ताजबस है, जसरोटा या फिर होकरसर है। तो वो है आपका जसरोटा में। जसरोटा आपकी कठुआ में है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। उसके बाद चलिए next question, Lachhipora wildlife sanctuary, ये अभी जेएसए के एग्जाम में पूछा गया था। लच्छीपुरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी में, jkssb 2021 में क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो ये बुडगाम में है, ये शोपियन में है, श्रीनगर में है। तो राइट ऑप्शन इसका बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पे है? बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, northern bank of Jhelum river, ठीक है। मारखोर यहाँ पे है, 1987 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, name the largest wildlife sanctuary in Jammu and Kashmir union territory. Jammu and Kashmir union territory की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? Gulmarg wildlife sanctuary, Overa wild life sanctuary है, रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, हीरपुरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका बी है, ओवेरा उरू, ठीक है। इस बाकी सब छोटी है, जब स्टेट थी तब हमारी काराकोरम थी। उसके बाद बोलता है कि how many wildlife sanctuary are located in Jammu and Kashmir union territory. कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी में, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है गाइस। तो क्या बोलते हो, इसका आंसर क्या होना चाहिए? ना तो 14 है ना तो 15 है, तो ना तो 12 है, इसका है 13। 13 is the right option. Okay, 13 wildlife sanctuary नाम मैं आपको गिन के बता देता हूँ। गुलमर्ग, ओवेरा उरू दो होगी, राजपेरियन, रामनगर, नंदनी, हीरपुरा कितनी हुई 6, और उसके बाद आपकी ताजवस जिसको बलतल बोलते हैं, फिर उसके बाद Hokersar wildlife sanctuary, Jasrota, Trikuta, Surinsar Mansar wildlife sanctuary, Lachhipura wildlife sanctuary, Limber wildlife sanctuary, L I M B R, Karakoram wildlife sanctuary और चकथंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये जो दो मैंने बोली लास्ट में, काराकोरम और चकथंग, ये दोनों लद्दाख रीजन में है। तब हमारी 15 थी, 15 माइनस टू थर्टीन, अब हमारी 13 है, ठीक है। इसके रिगार्डिंग हमारी पीडीएफ ऑलरेडी हमारे चैनल और टेलीग्राम पर है। India forest protect act in, ये कुछ क्वेश्चन मैंने गलत कर दिया, ठीक है, इसको, ठीक है। इंडिया फॉरेस्ट जो होता है, क्या बोलते हैं उसको, फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का एक्ट था, वो कब एस्टेब्लिश हुआ था? तो वो हुआ था आपका 1980 में। ये भी क्वेश्चन jkssb ने पूछा था मे बी। उसके बाद आता है next question, which of the wildlife sanctuary located near N H A one national highway 1 Jammu and Kashmir union territory. कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो लोकेटेड करती है नेशनल हाईवे पे? तो वो त्रिकुटा, श्रीनगर, नंदनी या फिर रामनगर। तो वो है आपकी नंदनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये लोकेटेड करती है आपकी नेशनल हाईवे वन ए पर, ठीक है। होप सो यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हो गया हो। उसके बाद पूछा है कि गॉडेस ऑफ द फ्लावर किसको बोला जाता है। ये भी क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन jkssb जरूर पूछती है और बच्चों को नहीं आते। Goddess of the flower is also known as flora, not fauna, not lotus, not rose. Okay, सभी बच्चों को यहाँ तक 30 क्वेश्चन क्लियर हैं। कमेंट करो कि सेशन कैसा लग रहा है जल्दी से।
गाइस कमेंट करें कि सेशन सर अच्छा लग रहा है, इसको कंटिन्यू करें। गाइस 50 क्वेश्चन है, मैं 3 वीडियो में कवर कर लेता था इनको, पर मुझे इसकी कोई सीरीज़ नहीं चलानी, मुझे सिर्फ इसको एक ही पार्ट में कंप्लीट करवाना है। और मैं इसको जल्दी लेकर इसलिए आया, शायद मैं आपको इसको एंडिंग तक लाता क्योंकि 50 क्वेश्चन थे। मैंने 50 क्वेश्चन आज ही इसको रेडी किया, दो, अ, डेढ़ से 2 घंटे लगाए इसको, क्योंकि मैंने कुछ क्वेश्चन ऑलरेडी पहले बनाए थे। डेढ़ से 2 घंटे मेरे लगे इसको बनाने में। और मैंने इसलिए लाए क्योंकि असिस्टेंट कंपाइलर का जो एग्ज़ाम है वो 20 से स्टार्ट होने वाला है, सॉरी 21 से स्टार्ट, 22 से शायद, हाँ 22 से। सो गाइस मुझे ज़रूर बता दें जिनका भी एग्ज़ाम होगा, मैं आपको बता दूं असिस्टेंट कंपाइलर जिसका भी एग्ज़ाम है, बी कीपर का है, फील्ड सुपरवाइज़र का है, वो सारे बच्चे मुझे अपना एग्ज़ाम का रिव्यू देंगे शाम को, खुद मेरे टेलीग्राम पे आएंगे या मुझे इंस्टाग्राम पे ऐड करेंगे या मुझे फेसबुक पे बताएंगे। 3 जगह हैं, आप तीनों में से कहीं पे भी डिस्क्रिप्शन ग्रुप टेलीग्राम पे बता सकते हो, डिस्क्रिप्शन ग्रुप में नहीं बताना, आपने मुझे पर्सनली ऐड करके बताना है, ठीक है, कि सर ये ये एग्जाम में चीज़ें पूछी गई थी, तो बताते रहना, बताते रहना है, बट क्वेश्चन डाल डाल के, ठीक है। बाकी मैं उनको सेट खुद कर लूँगा क्योंकि बच्चों की काफ़ी हेल्प होती है। उसके बाद आता है कि Hokersar wetland located in which the flowing river basin in Jammu and Kashmir union territory. बताइए कौन से रिवर के बेसिस पे बेस बना है ये अपना, जो क्या नाम है इसका, होकरसर। तो ये आपको बता दूं झीलम रिवर के ऊपर है, झीलम रिवर के बेसिन पे है। इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। गाइस ये गलत है क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ पे वेटलैंड नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा होकरसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आना था कि located in which of the flowing river basin Jammu Kashmir, तो आपकी झीलम रिवर है, ठीक है, क्योंकि श्रीनगर में, श्रीनगर में आपकी। उसके बाद आता है कि when did Hokera wetland designated in Ramsar site convention. अब हमारे आपके वेटलैंड के ऊपर क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं, अब आपको वेटलैंड के ऊपर ही क्वेश्चन मिलेंगे। तो ये हुआ था आपका, मैंने कल बताया था आपको कब हुआ था ये, ठीक है, तो ये हुआ था आपका 2005 में, ठीक है। उसके बाद आता है कि मिरगुंड, मिरगुंड जो वेटलैंड है लोकेटेड है किस डिस्ट्रिक्ट में, क्या वो गांदरबल में है, बारामूला में है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, जल्दी से बताइए, इसका आंसर जल्दी से करो गाइस कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट में आपका मिरगुंड जो वेटलैंड है वो लोकेटेड है। क्या वो आपका गांदरबल में है, जम्मू में है, या फिर बारामूला में है, या फिर बांदीपुरा में, तो वो आपका है बारामूला डिस्ट्रिक्ट में। क्लियर है दोस्तों यहाँ तक? Okay. Which of the flowing water sorry wetland receive water from Anchal lake and Sindh Nala in Jammu and Kashmir union territory. कौन सा वेटलैंड है जो रिसीव करता है वाटर को अंचल लेक से और सिंध नाला से जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में?
तो जल्दी से बताइए कौन से कहाँ से लेता है ये, जल्दी से कमेंट करें कौन सा वेटलैंड है, जल्दी से बताइए। मिरगुड है, मैंने कल लेक्चर दिया था, मिरगुड है, शलबा, शलाबुग है, हाइगम है या फिर मनबुग है। तो दोस्तों मैंने आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड किया है टेलीग्राम पे वेटलैंड के ऊपर, वो भी आपने डाउनलोड कर लिया होगा, मुझे पता है। इन, इन कामों की आप देरी नहीं लगाते हो। तो वो है आपका शालाबुग। शालाबुग कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, कमेंट करो, शालाबुग कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। Haigam wetland drains into, Haigam जो वेटलैंड है वे कौन सी, अ, लेक में ड्रेन किया जाता है। कल मैंने पढ़ाया था अपने नोट्स पे कि हाइगम जो वेटलैंड है ये सर ड्रेन्स होता है बुल्लर लेक में, ठीक है। उसके बाद आता है कि Typha and Phragmites, Typha and Phragmites are the dominant species in which of the following wetland are Jammu and Kashmir union territory. बताइए कौन से वेटलैंड की ये एक डोमिनेंट स्पीशीज हैं, टाइफा और फ्रैगमिटीज। ये पूरा सेंटर लेवल का क्वेश्चन है। अब इससे ऊपर jkssb अपना दिमाग नहीं लगा सकती क्योंकि हमने jkssb से ज़्यादा दिमाग लगा लिया है, तो ठीक है, इसका राइट ऑप्शन आपका हाइगम है। Which of the following wetland located in Pampore town, इसका भी बताओ जल्दी से आंसर करो इसका, क्योंकि आपका टेस्ट चल रहा है अभी ये वेटलैंड के ऊपर। पैम्पोर में आपका कौन सा वेटलैंड लोकेटेड है, क्या वो बुल्लर है, मिरगुंड है, मलगम है या फिर मनबुग है, जल्दी से बताएं। ये आपका है ऑप्शन डी, मनबुक जो है ये आपका कौन से टाउन में है, अ, पैम्पोर टाउन में है और पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। उसके बाद चलिए next, which of the following wetland has suitable for paddy cultivation, कौन सा वेटलैंड है जो कि सुइटेबल है पैडी कल्टीवेशन के लिए और plantation of willow trees in Jammu and Kashmir union territory, कौन सा है जल्दी से बताएं। अजास है, नरकारा है, मनबुक है या फिर आपका हाइगम है, ठीक है, कौन सा है जल्दी से बताएं फ्रेंड्स, जल्दी से कमेंट करो कौन सा वेटलैंड है जिसको पैडी कल्टीवेशन और प्लांटेशन ऑफ विलो ट्रीज यहाँ पे लगाई जाती है। नहीं पता वीडियो देखो जाके जो मैंने पढ़ाई थी कल वेटलैंड के बारे में, ठीक है, फिर आना इन लेक्चर पे MCQs पे, ठीक है। तो वो है आपकी नरकारा। मैनबुक में सिर्फ आपकी पैडी कल्टीवेशन है और यहाँ पे पूछा गया कि प्लांटेशन भी होती है विलो ट्रीज की, क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है। और इनमें से कौन सा ऐसा वेटलैंड है जिसको बफर जोन में रखा गया है, बफर जोन में रखा गया है कौन सा वेटलैंड है, जल्दी से बताएं। अब यार तीन तरह के जोन होते हैं बायोस्फीयर रिजर्व में, आपको पता है ना, एक तो कोर जोन होता है, कोर जोन होता है, कोर जोन में क्या होता है, कोर जोन में क्या होता है कि यहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होती है, यानी कि वहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं कर सकते, ठीक है। और वहाँ पे, अ, उसके बोलते हैं, उसके बाद आता है बफर जोन। बफर जोन होता है जिसमें मतलब कि बफर जोन होता है और रिसर्च एजुकेशन एक्टिविटीज़ वहाँ पे की जा सकती हैं, ठीक है। उसके बाद आता है मैनिपुलेट। मैनिपुलेट जोन वहाँ पे होता है, यहाँ पे, अ, रिक्रिएशन एक्टिविटीज़ की कर सकते हैं हम, फॉरेस्ट्री कर सकते हैं और कुछ ऐसे सेटलमेंट भी कर सकते हैं, सेटलमेंट जोन जिसको बोलते हैं, ठीक है। और ये, अ, किस तरह से होता है मैं आपको बता दूं, ये हो गया आपका कोर जोन, ये बफर जोन, ये आपका मैनिपुलेट जोन, इस तरह से होता है। इसका मैंने आंसर बताया। बफर जोन में कौन सा वेटलैंड है आपका, जल्दी से बताएं। बफर जोन में जो आपका वेटलैंड है वो आपका ऑप्शन है आपका नरकारा, ठीक है, Narkara. Thousands of migratory bird wetland, thousand of migratory birds wetland in Jammu and Kashmir union territory is also known as, क्या बोला जाता है इसको अनदर वर्ड नाम से? गराना, बुल, बुल्लर आएगा, बुल्लर नहीं है, सुरिनसर या फिर अजाज, ठीक है। तो यानी गराना लिखा है, तो Garana is the right option, ये आपका जम्मू में है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, when did Wular wetland designated into Ramsar site? Ramsar site में कब कन्वेंशन किया गया इसको, वुल्लर वेटलैंड को? तो ये आपसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ये किया गया था सर, मैं आपने कल बताया था कि ये किया गया था नाइनटीन नाइन्टी को, ट्वेंटी थर्ड मार्च 1990 को, ठीक है। आप इनको प्रैक्टिस क्वेश्चन भी ले सकते हो, ठीक है। वेटलैंड सॉरी when did ऐसे आएगा थोड़ा, देखिए ये होता है मिस्टेक में, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक में। When did Surinsar Mansar wetland designated into Ramsar sites convention, कब इसको डाला गया रामसर साइट में, कौन सा ये सुरिनसर मानसर वाला, तो इसको भी 2005 में ही कन्वेंशन में डाला गया था, ठीक है, ये भी आपको पता है। और उस, इसका आंसर बताओ जल्दी से, which of the following wetland is not located in Jammu region? Jammu region में इनमें से कौन सा वेटलैंड है जो लोकेटेड नहीं है? क्या वो, अ, नंगा है, संगराल है, अजाज है या फिर अग्रवाल है? तो जल्दी से बताओ कौन सा है, कहाँ पे लोकेटेड नहीं है, जल्दी से कमेंट करो। हाँ, जो अजाज है वो लोकेटेड बांदीपुरा में है, कहाँ पे है? बांदीपोरा डिस्ट्रिक्ट में है, तो इसलिए इसका राइट ऑप्शन आपका बांदीपुरा है। अब ये वाला क्वेश्चन आ गया, इसको भी जल्दी से करेक्ट करो, इसको भी हम थोड़ा बफर जोन में डाल देते हैं, छोटा कर देते हैं। बताइए इसका आंसर ए बी सी या फिर डी। बड़ी मेहनत लगाई है इस क्वेश्चन को मैंने टाइप करने में, ठीक है, कम से कम एक मिनट लगा होगा मेरा, एक मिनट ज़्यादा ही लगा होगा।
इतनी टाइपिंग स्पीड नहीं है मेरी। सर जो गराना वेटलैंड है वो आपका कहीं ना कहीं तीन से मैच होना चाहिए, यानी कि जो ए है उसका तीन होना चाहिए। सर ए का तीन तो यानी कि ऑप्शन बी आपका एलिमिनेट हो जाता है। सर जो बुल्लर वाला है ये बांदीपुरा, यानी कि जो सर बी है उसका फोर होना चाहिए, तो बी का फोर, बी का फोर, बी का फोर, बी का फोर गलत, बी का फोर गलत, तो ऑप्शन यहीं से क्लिक हो, पूरे मिलाने की ज़रूरत ही नहीं है, समझ रहे हो मेरी बात। शालाबख जो है वो टू से गांदरबल में है, हाईगम आपका बारामूला में है, गराना आपका जम्मू में है और बुल्लर आपका बांदीपुरा में है। सिंपल सी बात थी, option C is the correct option. उसके बाद चलिए next question, which of the following wetland is rich in the zooplankton diversity in Jammu and Kashmir union territory. कौन सा इनमें से वेटलैंड है जो जम्मू एंड कश्मीर का जो रिच है ज़ोप्लैंक्टन के लिए? मिरगुंड है, मनबुग है, हाइगम है, या फिर आपका कौन सा है? जल्दी से बताओ इसका कमेंट करके आंसर। तो वो है आपका मिरगुंड, ठीक है, Mirgund wetland. Haigam wetland located in Baramulla district of Jammu and Kashmir union territory. What is the main source of water this wetland? क्या सोर्स है इसका मेन वेटलैंड का, कौन सा? हाईगम। हाईगम का सर अभी आपने कल पढ़ाया था, इसका जो मेन सोर्सेस रहता है वो रहता है आपका ऑप्शन जल्दी से ए बी सी या फिर डी, जल्दी से मार्क करो, वो है आपका नाइगल न्यूलड बाबूकुल, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन। वो बच्चे आसानी से आंसर दे पाएंगे जिसने मेरा ये कल लेक्चर देखा था रात को दस बजे से साढ़े ग्यारह साढ़े दस बजे तक, क्योंकि जाके उन्होंने लेक्चर देखा था। अभी मुझे एक बात करें, जो यहाँ से बुरा, इस चीज़ का बुरा नहीं मानना, जो कश्मीरी एस्पायरेंट्स हैं यहाँ पे, क्या उनको मेरी लैंग्वेज समझ आती है? क्योंकि वो जो हिंदी बोलते हैं, जो लैंग्वेज बोलते हैं, उनकी थोड़ी अलग होती है, क्योंकि मुझे कुछ थोड़ी समझ कम आती है, तो इसलिए वो मुझे कमेंट करके बताएं कि अभी बताएं जो कश्मीर के एस्पायरेंट, काफ़ी सारे कश्मीर के एस्पायरेंट्स हैं हमारे साथ, इतने हमारे साथ जम्मू डिवीज़न के नहीं है, मैं इतनी बता दूँ तो कि बहुत इंटरेस्टिंग लेते हैं। मैं आपको बहुत मैं अप्रिशिएट करता हूँ आप सभी लोगों को, क्योंकि आप बहुत मेहनत करते हो। जहाँ भी देखो बस आप कश्मीर डिवीज़न के ज़्यादा मैसेज होते हैं, जहाँ पे भी देखो आप, ठीक है, तो क्योंकि नाम से पता चल जाता है। तो बताएं कि आपको मेरी लैंग्वेज जो पढ़ाने का तरीका कोई समझ आता है कि नहीं आता, क्योंकि मैं एक ले मैन लैंग्वेज में पढ़ाता हूँ, ठीक है। What is the area of Hokersar wetland in Jammu and Kashmir union territory? Question नहीं आएगा एग्जाम में, बट एज ए मैंने डाल दिया इसको। Thirteen square kilometre, Four square kilometre, two square kilometre. तो राइट ऑप्शन आपका thirteen point seven five kilometre square, sorry square kilometre. White checked, क्या लिखा है, चेक्ड नहीं आएगा यार, ये क्या लिखा है, इसको गलत कर दिया, ठीक है। वाइट चीक्ड, चीक्ड आएगा। Bulbul found in which national park of Jammu and Kashmir union territory? कौन से नेशनल पार्क में ये आपको फाउंड होगी वाइट चीक्ड? क्या वे डैचिंगम में है? तो डैचिंगम में आपको बता दूं ये नहीं है, ये आपको मिलेगी काजीनाग में, ठीक है, काजीनाग में आपको मिलेगी, सॉरी काजीनाग में नहीं मिलेगी, ये आपको मिलेगी किश्तवाड़ में, ठीक है, किश्तवाड़ में। राइट ऑप्शन इसका किश्तवाड़ है। Which wildlife sanctuary is popularly known for wetland and breeding place for the migratory birds of Jammu and Kashmir Union Territory? कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि पॉपुलर ही पॉपुलर नाउन करते हैं, उसको जानते हैं वेटलैंड के, जिसमें ब्रीडिंग है माइग्रेटरी बर्ड्स की? जल्दी से बताओ, ये तो बच्चे बच्चे को आना चाहिए जो कल पढ़ रहे थे। राजपेरियन है, होकरसर है, वाइल्ड लाइफ या फिर नंदनी। तो इसका जो राइट ऑप्शन वो आपका बी, होकरसर। लास्ट क्वेश्चन, सभी बच्चे टाइट हो गए, मुझे पता है, थक गया, बोर हो चुके हैं, इतनी बड़ी लंबी सीरीज सर लेके आ गए, पचास MCQs कौन करवाता है एक वीडियो में इतने, है ना, ये मैराथन है <laughs> तीस मिनट का। The river Lidder flows through which of the following wildlife sanctuary of the Jammu and Kashmir Union Territory? कौन सी रिवर है जो कि फॉलो करती है, रिवर लीडर है जो फ्लो करती है कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से? डैचिकम, ओबेराउरू, होकरसर। अब मुझे इसका आंसर याद नहीं है, अब मुझे कमेंट करके बताओ, मुझे नहीं आता इसका आंसर कि लीडर लीवर है। ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, ये आप सभी बच्चों के लिए होमवर्क है कि लीडर लीवर है, सॉरी रिवर है जो फ्लो करती है किस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से होकर जम्मू एंड कश्मीर में? डैचिकम है, ओबेरारू, राजपेरियन है या फिर होकरसर है। होकरसर श्रीनगर में, राजपेरियन आपकी अनंतनाग में, ओबेराउरू कहाँ पे है? पहलगाम में। तो डैचिकम कहाँ पे है सर? ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये डैचिकम नेशनल पार्क आ गया, ये कुछ ना कुछ गड़बड़ है। आप मुझे कमेंट करो फिर जाके मसला हल होगा, ठीक है। सो कैसा लगा वीडियो कमेंट जाके करो, यहाँ पे नहीं बताना, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना और thank you नहीं लिखना, बस ये बताना है कि सर सेशन कैसा है। आपके thank you से कुछ भी नहीं, मतलब कि आपके जो पता क्या होता है, जब भी हम कोई वीडियो देखते हैं सबसे पहले एस्पायरेंट्स कहाँ पे जाता है, सबसे पहले देखता है कि कमेंट्स में क्या है, कि बच्चों को कैसा रिस्पॉन्स दिया है। कमेंट्स अच्छे होंगे, अप्रिशिएट होगा कि हाँ सर कुछ नया सीखने को मिला, ये हुआ वो हुआ, तो वो चीज़ें होंगी। Thank you, thank you नहीं बोलना है, thank you जिसको बोलना है वो पर्सनली मैसेज करे, ठीक है, वो डिस्कशन ग्रुप में thank you करे, वीडियो के कमेंट बॉक्स में thank you नहीं करना है। Thank you बोलो लास्ट में अगर करना चाहते हो, thank you मैं नहीं बोल रहा कि thank you नहीं कर, नहीं करना, बट thank you करो लास्ट में, पहले अपना पूरा फीडबैक दो कि सर वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी, बुरी लगी, जो भी लिखो लास्ट में हैशटैग thank you. आपकी मर्जी, देना है thank you दो, नहीं तो नहीं दो, पर फीडबैक ज़रूर देना।
देखिए हम आपके लिए इतना टाइम लगा रहे हैं इस लेक्चर को रिकॉर्ड करने में, 37 मिनट्स हो चुके हैं। अभी मेरा मन नहीं है आज संडे लाइव सेशन रखने को, ठीक है। सो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए bye bye and take care. और हाँ, इस वीडियो का टाइम रात को 10 बजे होगा, ना कि 6 बजे, ठीक है। Bye bye, take care.